अब लोगों को पिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताओंगा गाईज की Samson Galaxy A15 5G फोन में आप लोग स्क्रीण रीफरेश रेट को कैसे चेंज Yuk ho सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A15 5G phone है और इस phone में जो है आपको screen refresh rate को change करना है तो यहाँ पर screen का जो smoothness है गए swipe करने से जो आपको smoothness देखने को मिलता है उसको आप लोग कैसे increase or discrease कर सकते हो अगर आपको 120 Hz करना है या 90 Hz करना या 60 Hz करना है तो कैसे आप लोग जो कर सकते होगा screen refresh को change तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसाना है वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए तो चलिए गए इस वीडियो को start करते है स्क्रिन refresh rate को change करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद आपको यह आपर से थोरा सा नीचे scroll down करना है थोरा नीचे scroll down करते ही आपको एक option मिलेगा इस display का तो इस display के option पे click कर दीजिए click करने के बाद थोरा नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option मिलेगा इस motion smoothness का तो इस motion smoothness के option पे click किजिए click करते हैं आपको यह पर दो option मिलेंगे नीचे वाला 60 Hz जो standard में है और उपर वाला 120 Hz जो high में है तो अगर आप लोग screen को थोड़ा smoothness बनाना चाते हो तो high पे click करके रेखें क्योंकि यह 120 Hz screen है बहुत ही smooth चलेगा और अगर आप लोगो कम करना है 60 Hz पे click करके आप लोग apply पे click कर दीजिए तो आपको यह screen refresh रेखें वो change हो जाएगा 60 Hz हो जाएगा थोड़ा जो है लेगी feel होगा लेकिन आपका battery जो है बच जाएगा तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Samsung Galaxy A15 5G phone में screen refresh rate को change कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगो कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आए हो तो वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते कर लेग नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई